हाँ जी दोस्तों, तो स्वागत है आपका इस चैनल में। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम करने वाले हैं बायोलॉजी टारगेट बैच, ठीक है। तो जैसा कि आपको मालूम होगा कि बायोलॉजी को दो भागों में बांटा गया है, पहला जूलॉजी और सेकंड बॉटनी, ठीक है। वीडियो हल्का सा लंबा होगा फ्रेंड्स, लेकिन आपको सारा कुछ इस वीडियो में बताया जाएगा, ठीक है। तो देखिएगा, स्टार्ट करते हैं। दिया है सजीवों का अध्ययन क्या कहलाता है? जीव विज्ञान कहलाता है। कंप्लीट, यहाँ पे आपका कॉन्सेप्ट कंप्लीट होना चाहिए कि सजीवों का अध्ययन जीव विज्ञान कहलाता है, ठीक है। जीव विज्ञान के जनक अरस्तु हैं। सेकंड, उसके बाद जीव विज्ञान को हम दो शाखाओं में अध्ययन करते हैं, यानी कि दो शाखाओं में हम लोग बांट लेते हैं, है ना। तो कौन कौन से वो दो शाखा है, आइए उसे जानते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं, सबसे यहाँ पे दोनों है, जूलॉजी और बॉटनी, दो है, है ना। उसके साथ अगर हम बात करें तो जूलॉजी के अंतर्गत क्या करते हैं, जंतुओं का अध्ययन करते हैं, है ना। और जूलॉजी के अगर जनक की बात करें तो कौन है, अरस्तु। साथियों यहाँ पे हम आपको बैच, टारगेट बैच मेरा चल रहा है बायोलॉजी का, है ना। तो यहाँ पे हम जो भी टॉपिक स्टार्ट करेंगे उस टॉपिक को द एंड भी करेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में हम मतलब बेसिक चीज़ आप आपसे इससे पहले आपको स्क्रीन पर शो कर रहा है वीडियो, पहले ये वीडियो मैंने बनाया था, तो ये मेरा फेस टू फेस वीडियो था, लेकिन उसमें जो नोट्स मैंने दिया था वो वाइट बोर्ड पे था और उतना क्लियर नहीं था, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपको क्लियर नोट्स मिल रहा है। सो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिएगा, ऑन कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए, तो जूलॉजी के अंतर्गत हमें यह पता चला कि इसके अंतर्गत हम लोग क्या करते हैं, जंतुओं का अध्ययन करते हैं। और जूलॉजी के जनक कौन है, तो अरस्तु हैं। ओके, यहाँ पे आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होता चलेगा। उसके साथ ही अगर दोस्तों बोटनी की बात करें तो बोटनी के अंतर्गत पेड़ पौधों का अध्ययन किया जाता है पहले, है ना। और बोटनी का जनक किसे बोला जाता है, थियोफ्रेस्टस को बोला जाता है। किसको बोला जाता है फ्रेंड्स, थियोफ्रेस्टस, थियोफ्रेस्टस। ओके, अब आइए फ्रेंड्स कि अगर जैसे ही हम बायोलॉजी का बायोलॉजी में एंट्री इंटर कर जाते हैं, यानी कि एंट्री करते हैं, तो ये तो बेसिक चीज़ हो गया, है ना। ये जो भी हम लोग देखें वो क्या है, एक मतलब कि बेसिक चीज़ है, यहाँ से लेकर यहाँ तक जितना हम लोग हम लोगों ने देखा यहाँ तक, ये बेसिक चीज़ है, ठीक है। तो उसके साथ हम लोग क्या करते हैं अब कि आते हैं नीचे, जो कि इसमें हमें सबसे पहले पढ़ना होता है Cell. क्या Cell? तो दोस्तों Cell की अगर बात करें तो केयरफुली समझिएगा कि Cell क्या होता है।
आवाज़ क्लियर है? पहले ये इसको कंप्लीट कीजिए, है ना। तो चलिए बात करते हैं पहले Cell के बारे में। तो बायोलॉजी के अंतर्गत जो सबसे आपका फर्स्ट इकाई होता है उसे क्या बोला जाता है फ्रेंड्स? Cell. क्या बोलते हैं? Cell. तो आइए अब हम एक एक करके इसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे कि कोशिका का अध्ययन तो पहले साइटोलॉजी कहलाता है। क्या कहलाता है? Cell. Cell मतलब कोशिका होता है, और अगर हम कोशिका की अध्ययन करते हैं तो हमारा क्या हो जाता है? साइटोलॉजी के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो बात करें इसकी खोज के बारे में कोशिका की, तो सर्वप्रथम कोशिका की खोज सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में किसने किया था? रॉबर्ट हुक ने किया था, जो कि एक ब्रिटिश वैज्ञानिक था, ठीक है। किंतु इनमें एक कंडीशन था कि इन्होंने जो है मृत कोशिका की खोज की थी, ठीक है। और इस प्रकार से इन्हें, क्योंकि फर्स्ट बार खोज हुआ था इनके द्वारा, रॉबर्ट हुक के द्वारा, तो इन्हें Father of cytology भी कहते हैं, because cytology किसका अध्ययन है? स्टडी ऑफ Cell, ठीक है। तो ओके, उसके बाद बात करते हैं सर्वप्रथम जीवित कोशिका की खोज। यहाँ पे आपको एक चीज़ कंप्लीट होता जा रहा है कि यहाँ पे बात आती है कि मृत कोशिका की खोज किसने किया, तो रॉबर्ट हुक ने किया, ठीक है। अब बात आती है मृत देखा था ये, ठीक है। अब बात आती है कि जीवित कोशिका किसने देखा, तो ये देखा था सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में एंटोनी वान लीवेनहुक ने, और इन्होंने जीवित कोशिका देखा, ठीक है। तो इन्हें Father of bacteriology कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? Father of bacteriology. Friends ये आपका जीके बेस पे है, ठीक है। अगर आप इस Cell को अगर चैप्टर वाइज समझना चाहते हैं तो आपका ये दिया है एट्थ, नाइन्थ में, ठीक है, और इलेवेंथ में। तो उसको पढ़ने के लिए आपको कमेंट में बताना होगा कि क्या उससे पढ़ना पसंद करते हैं आप या इसे पढ़ना पसंद करते हैं। ओके, अब बात आती है यहाँ पे थोड़ा सा पीछे चलते हैं। कोशिका का अध्ययन क्या कहलाएगा? साइटोलॉजी। सर्वप्रथम कोशिका की खोज किसने किया? तो रॉबर्ट हुक ने। कब किया? सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में, है ना। कैसा कोशिका का सर्च किया? तो मृत कोशिका का सर्च किया। Father of cytology किसे कहते हैं? तो रॉबर्ट हुक को कहते हैं। ओके, यानी कि फिर अगर बात करें तो जीवित कोशिका की खोज किसने किया? तो एंटोनी वान लीवेनहुक ने किया, है ना। इन Father of bacteriology किसे कहते हैं? तो इन्हीं को कहते हैं। ओके, अब बात आती है कि केंद्रक, जो कोशिका के अंदर में जो केंद्रक होता है, है ना, तो केंद्रक की खोज किसने किया? तो ये खोज किया था रॉबर्ट ब्राउन ने, है ना। और कब खोज किया? तो यहाँ पे खोज किया ये अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में, है ना। यहाँ पे देख सकते हैं दिया है कोशिका के अंदर केंद्रक की खोज किया। ओके, अब बात करते हैं कि स्लाइडेन एवं स्वान ने क्या किया। स्लाइडेन एवं स्वान ने फ्रेंड्स कोशिका का सिद्धांत दिया और उस सिद्धांत के अनुसार यह बताया गया कि है ना, कोश-, कोशिका शरीर की सबसे छोटी इकाई होती है। ओके, अब बात आती है कि अगर हम मृत कोशिका का, मृत कोशिकाओं को अलग नाम पुकारें तो कौन सा नाम है, इनके लिए अलग नाम रखा गया है जिसे नेफ्रोसिस कहते हैं। क्या कहते हैं? नेफ्रोसिस। ओके, क्या कहते हैं? नेफ्रोसिस कहा जाता है। ओके, इस प्रकार से सबसे छोटी कोशिका माइकोप्लाज्मा की होती है। किसकी होती है? माइकोप्लाज्मा की होती है। उसके साथ सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग के अंडे का होता है, है ना। सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग के अंडे का होता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करें मानव के, है ना, तो मानव में जो सबसे बड़ी कोशिका होती है वो ओवम होती है, ओवम, जिसका हिंदी होता है अंडाणु, ठीक है, जो कि कहाँ पे होती है? आपका फीमेल में पाई जाती है। अगर बात करें सबसे ये की, सबसे छोटी की, तो स्पर्म होती है। क्या होती है? स्पर्म, जो कि मेल में पाया जाता है। ओके, ये बात कंप्लीट याद रखिएगा, ऐसा नहीं कि कंफ्यूज होकर कि बड़े वालों को मार दीजिए कि मानव में बड़ी पूछ दिया तो शुतुरमुर्ग का अंडा मार दिए और मानव में छोटी पूछ दिया तो माइकोप्लाज्मा मार सकते हैं, ऐसा नहीं, ठीक है। अब बात करते हैं अगले, जो कि आपको दिखाया जा रहा है यहाँ पे। दोस्तों यहाँ पे आपको दिख रहा है कि सबसे छोटी तंत्रिका तंत्र, सबसे छोटी कोशिका तंत्रिका तंत्र या स्नायु की होती है। यहाँ पे मिसप्रिंट हुआ है थोड़ा सा इस जगह पे, है ना, सबसे छोटी कर दिया है, ये थोड़ा सा मिसप्रिंट है यहाँ पे, है ना, तो यहाँ पे छोटी नहीं होगा, सबसे लंबी है। क्या है? सबसे लंबी कोशिका क्या है? तंत्रिका है, जिसे इंग्लिश में न्यूरॉन कहते हैं। क्या कहते हैं? न्यूरॉन कहा जाता है, ठीक है। चलिए यहाँ तक हो गया। अब नोट एक बताया गया है, तंत्रिका कोशिका में जो है ना किसी भी प्रकार का कोई भी विभाजन नहीं होता है। तंत्रिका कोशिका में किसी भी प्रकार का कोई विभाजन नहीं होता है, अतः क्षतिग्रस्त कोशिका को ठीक नहीं कर सकता है। इसी कारण सर में चोट लगने से शीघ्र ही मृत्यु हो जाती है। और अगर दोस्तों बात करें यहाँ पे कोशिका विभाजन की, तो कोशिका विभाजन की अगर हम बात करते हैं, है ना, तो जो ये आपका विभाजन जो नज़र आ रहा है, ये विभाजन में कोशिका टूटता है और उसका पुनर्निर्माण होता है, है ना। अगर मान लीजिए किसी कारणवश कोई भी Cell आपका क्षतिग्रस्त हो जाता है तो उसको क्या पुनर्निर्माण की ज़रूरत होती है, है ना, तो रिट्रांसक्रिप्शन की आवश्यकता होती है, तो जो कि ये नहीं होने पाता है, ठीक है, पुनर्निर्माण यहाँ पे नहीं होने पाती है तंत्रिका कोशिका में। इसीलिए आपको बोला जाता है कि आपको हेलमेट पहनना है सर में, जब भी आप वाहन चलाते हैं तो क्या पहनना है? हेलमेट जब भी आप बाइक या मतलब हाँ बाइक चला रहे हैं तो क्या पहनना है, हेलमेट। क्योंकि फ्रेंड्स अगर सर में चोट लग जाता है तो यहाँ पे आ, कोई किसी भी प्रकार का अगर किसी प्रकार का क्षतिग्रस्त हो जाता है, क्षति होता है हमारे तंत्रिका कोशिका, क्योंकि तंत्रिका जो कोशिका होती है ना वो आपका ब्रेन में पाई जाती है, जो कि यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पे, है ना, कहाँ पाई जाती है, ब्रेन में। तो ब्रेन में तो क्या तंत्रिका कोशिका है, है ना, तो तंत्रिका कोशिका में किसी भी प्रकार का सेल डिवीजन यानी कि कोशिका विभाजन नहीं होता है, अतः यह क्षतिग्रस्त होने से क्या होता है, आ, किसी भी प्रकार का कोशिका विभाजन नहीं होता है, यानी कि पूर्ण पुनर् पुनर्निर्माण नहीं होगा, और सर में चोट लगने से क्या हो सकती है, मृत्यु हो सकती है, है ना। चलिए सेकंड नोट जो कि दिया है यहाँ पे कि सबसे तेजी से कोशिका विभाजन लीवर जिगर में होता है, यकृत में, जिसे हम हिंदी में क्या बोलते हैं, इधर अपना देसी लैंग्वेज में कलेजा बोलते हैं, ठीक है, यहाँ पे होता है। और यह क्या करता है, शरीर में मान लीजिए किसी भी अंग या अंग तंत्र में क्षतिग्रस्त कोशिका होता है, यानी कि मान लीजिए कहीं चोट लग गया ऐसा होता है, तो क्या करता है, लीवर में इतना पावर होता है कि इतना स्पीड में ये सेल डिवीजन करता है, इतना स्पीड में, और बाकी भी इधर मतलब कि ब्रेन को छोड़कर बाकी इधर इतना स्पीड में सेल डिवीजन होता है कि स्वतः ही ठीक कर लेगा, है ना। अभी आप ऐसे भी कर ले, कोई अगर मान लीजिए किसी का अगर माथा फट जाता है, किसी का जो खोपड़ी होता है उससे अगर ब्लड आ रहा है, है तो जल्दी वो बंद ही नहीं होता है, ऐसा इसलिए अगर मान लीजिए सर में आपका घाव हो जाता है तो जल्दी ठीक नहीं होता है, क्योंकि वहाँ पे जो है ना सेल डिवीज़न पहले नहीं होता है, जो कि वहाँ पे बनने में काफ़ी समय लग जाता है, आ, री जो फिर से जो कोशिका निर्माण होता है वो नहीं बनने पाता है, इसलिए काफ़ी टाइम लगता है, काफ़ी आपको दवा करवाना पड़ता है, है ना। और क्षतिग्रस्त और अपने क्षतिग्रस्त सेल को ये इधर वाला जो भी है ठीक कर सकता है, अगर आप इलाज नहीं भी कराते हैं फिर भी, है ना। तो दोस्तों बात करेंगे हम कल के वीडियो में कोशिका के अंग के बारे में, है ना। सो वीडियो को सीरीज चल रहा है, ये रहेगा कल का, तो यहाँ पे आप कंप्लीट समझ लीजिए।